देखिए, जनता तो बदलाव के मूड में है।
हम्म।
जनता को जो चीज़ चाहिए थी वो बेसिक चीज़ें मिल नहीं रही।
हम्म।
पिछले कुछ दिनों से एक सप्ताह तक तो हमारे यहाँ पे पानी नहीं आया है।
हम्म। पीने का पानी नहीं आ रहा।
पीने का पानी बिल्कुल भी नहीं है।
ये जितने भी रूम्स है मोस्टली अगर ग्राउंड फ्लोर के छोड़ दिया जाए तो मतलब स्टूडेंट ही रहते।
जी। हम्म।
देखिए, वो सीएम नहीं कह सकते आप, वो एक कठपुतली है।
हम्म।
अभी भी यहाँ पे करोल बाग ओ में जितनी भी लाइब्रेरी है उसके आसपास का सीवर की व्यवस्था जो है उस खराब है, मतलब वहाँ पे पानी वाटर लॉगिंग हो रहा है, उससे डेंगू फैल रहा है।
हम्म। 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 नमस्कार, NMF news का खास शो कौन जीतेगा दिल्ली देख रहे हैं आप। मैं इस वक्त राजेंद्र नगर में खड़ा हूं और हम एक पार्क में खड़े हैं। राजेंद्र नगर का ये पार्क है। आप पार्क की हालत देखिए किस तरीके से arvind kejriwal जी का स्मार्ट पार्क, जो बात करते थे स्मार्ट पार्क की, सुंदर पार्क की, स्वच्छ पार्क की, वो स्वच्छ पार्क आपको दिखाई देगा किस तरीके से यहाँ पे गंदगी फैली हुई है। चारों तरफ कूड़े का ढेर, गंदगी और इससे कीटाणु, मच्छर, डेंगू बीमारियां भी होती होगी। हमारे साथ यहाँ कुछ स्थानीय लोग हैं, उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं आखिर राजेंद्र नगर में इस वक्त क्या-क्या समस्याएं हो रही है। यहाँ से जो मौजूदा एमएलए है durgesh pathak, आम आदमी पार्टी, निगम पार्षद आम आदमी पार्टी, इसके बावजूद सर ये हाल है पार्क का, पूरे एरिया का।
देखिए, दिल्ली के अंदर जब आम आदमी पार्टी आई तो उन्होंने बड़े-बड़े लुभावने वाले वादे किए।
जी। जी।
उन्होंने वादे किए कि हम दिल्ली के अंदर जितनी भी सड़कें हैं, जितने भी पार्क हैं और जितने भी स्कूल हैं, हम उनको अच्छे से उसका सुधार करेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
और आप देख लीजिए, आपके सामने ही है किस प्रकार से सुधार हुआ हुआ है पार्क का।
हम्म। हम्म।
और ये आपसे छुपा नहीं है, मीडिया से आप जाके देखेंगे, पूरे एरिया का सर्वे करेंगे तो कहीं सड़क टूटी हुई दिख जाएगी, कहीं नाले टूटे हुए दिख जाएंगे, तो पार्कों की हालत ऐसी दिख जाएगी।
हम्म। हम्म।
और पानी इतना गंदा आ रहा है कि पीने लायक नहीं है।
हम्म। तो ये, अ, सड़क, पानी, पार्क, सीवर, ये बेसिक समस्या है इस वक्त राजेंद्र नगर में।
बिल्कुल सर, ये, ये सबसे बड़ी समस्या यही है राजेंद्र नगर की।
हम्म। हम्म।
और इस समस्या का समाधान ना तो काउंसलर कर रहा है और ना एमएलए कर रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आज तक एमएलए और काउंसलर ने क्षेत्र के अंदर झांक के नहीं देखा है कि क्षेत्र में क्या-क्या परेशानी है और क्या-क्या समस्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज तक
तो दिल्ली विधानसभा चुनाव करीब है, अ, छः महीने के भीतर भीतर ही चुनाव भी होने वाले हैं।
जी।
क्या इस बार राजेंद्र नगर की जनता ने क्या मन बनाया है? क्या वापस से रिपीट करना है उसी आम आदमी पार्टी की सरकार? राजेंद्र नगर में उसी तरीके से झाड़ू चलेगा या फिर कमल खिलेगा या फिर कांग्रेस आएगी, या फिर, अ, इस बार क्या मूड बना है, बदलाव या रिपीट?
देखिए, जनता तो बदलाव के मूड में है।
हम्म।
जनता को जो चीज़ चाहिए थी वो बेसिक चीज़ें मिल नहीं रही।
हम्म। हम्म।
जनता को चाहिए साफ पानी, सड़क अच्छी होनी चाहिए, गलियां अच्छी होनी चाहिए, और ये चीज़ें कुछ है नहीं तो कहाँ से मतलब जनता दोबारा से इनको वोट करेगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस मारे बदलाव और परिवर्तन जरूरी है।
हम्म, परिवर्तन जरूरी है। वाकई सर, जनता परिवर्तन के मूड में है राजेंद्र नगर में?
जी हाँ जी, बिल्कुल जनता परिवर्तन के मूड में है और पिछले कुछ दिनों से एक सप्ताह तक तो हमारे यहाँ पे पानी नहीं आया है।
हम्म। हम्म। पीने का पानी नहीं आ रहा है।
पीने का पानी बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल सीवर ऐसी लाइन भरी हुई है, पूरी पूरी गंदगी मची हुई है।
हम्म।
देखिए आपके सामने ही है जो भी है, बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे हैं यहाँ पे, सब डेंगू फैल रहा है, मलेरिया फैल रहा है।
हम्म। हम्म।
आप बताइए कैसे सर्वाइव करेंगे हम यहाँ पे?
बच्चे तो बीमार भी होते होंगे इस गंदगी के ढेर पे।
जी बहुत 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 बच्चे अभी हमारे यहीं पर ही पीछे बच्चे कितने डेंगू के उससे जूझ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब बताइए सर क्या कर सकते हैं हम, हमें कोई सुनवाई नहीं कर रहा, हमारी कोई सुनवाई नहीं है हमारी।
हम्म। हम्म, कोई सुनवाई नहीं हो रहा। सर कौन जिम्मेदार है जो लोगों को बड़े बड़े सपने दिखाए, दस साल पहले सपने दिखाए, दोबारा फिर से 2020 में सपने दिखाए, जो काम अधूरा रह गया कह रहे थे उसको हम पूरा करेंगे, 2025 आने वाला है, दस साल पूरा होने वाले, अधूरे कार्य पूरे हुए या नहीं हुए kejriwal जी के?
देखिए, कार्य तो कुछ पूरे नहीं हुए।
हम्म।
अगर कार्य पूरे होती तो आपके सामने होते,
पूरे होते तो आपके सामने ही होते।
हम्म।
और आप मीडिया के माध्यम से आप दिखा रहे हैं तो ये किसी से छुपा नहीं है, जग जाहिर है कि किस प्रकार से दिल्ली सरकार जो अभी दस साल से शासन कर रही है, उनके शासन के अंदर दिल्ली के अंदर कोई भी विकास का कार्य हुआ नहीं है।
जी। हम्म। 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 अच्छा, जेल जब जाने वाले होते हैं तब भी हनुमान जी के मंदिर जाते हैं, बताते हैं बहुत बड़े मैं राम भक्त हूँ, हनुमान भक्त हूँ, आने के बाद भी मंदिर जाते हैं।
जी।
सामने मंदिर है, मैं कहूँगा एक बार दिखाइए कैमरामैन, सामने मंदिर है और मंदिर के ठीक सामने कैसी हालत है इस वक्त पार्क की, किस तरीके से गंदगी फैली हुई है। सर क्या कहेंगे फिर, ये तो किस प्रकार के राम भक्त हनुमान भक्त ये kejriwal जी हैं?
देखिए, वो तो जग जाहिर है कि बगल में कैसे कहते हैं ना, मुंह पे राम और बगल में छुरा, वो वाला काम कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जब काम ही नहीं करेंगे तो जनता उनको दोबारा लाएगी क्यों?
हम्म। हम्म।
और जनता, आप ये देखिए, जनता का मूड जो है इस बारी परिवर्तन का मूड है, और परिवर्तन के अंदर पूर्ण बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी।
हम्म। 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 अच्छा सर, अब जो है दिल्ली क्या, दिल्ली को जो है नया सीएम मिल गया, आतिशी सीएम बन गई है। kejriwal कह रहे हैं हम जनता के बीच जाएंगे, जनता चुनकर भेजेंगे तो फिर मैं उस कुर्सी पे बैठूंगा। क्या लग रहा है माहौल इस वक्त दिल्ली का, क्या जनता वापस से भरोसा जताएगी या नहीं जताएगी?
देखिए, वो सीएम नहीं कह सकते आप, वो एक कठपुतली है।
हम्म। हम्म।
अगर सीएम खुद ही इस्तीफा मतलब जिस टाइम देना चाहिए था उस टाइम वो इस्तीफा नहीं देते हैं और एक नौटंकी करके वो इस्तीफा देते हैं और नौटंकी करके आतिशी जी को बिठा देते हैं और आतिशी जी अपनी बरोबर में एक कुर्सी बिछाती हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी की कुर्सी है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जग जाहिर हो रहा है कि किस प्रकार की वो राजनीति कर रहे हैं।
हम्म। नहीं, वो तो अपने आप को भरत से तुलना कर रही है ना, कह रही है मैं भरत के समान, मैं यहाँ जिस तरीके से जब राम जी अयोध्या गए थे वो वहाँ पे देखभाल अयोध्या का किए थे, सेवा किए थे, मैं उसी तरह से सेवा कर रही हूँ।
अराजकता
तो अपने आप को भरत की तरह तुलना कर रही है आतिशी।
वो सबको दिख रहा है कि किस प्रकार की भरत है और एक kejriwal जी की उंगली पे नाचने वाला जो कार्य चल रहा है वो सबको दिख रहा है, वो किसी से छुपा नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो भरत है या शत्रुघ्न है ये तो हमारे को पता नहीं है, वो तो जनता जनता जनार्दन अपने आप बताएगी चुनाव के अंदर कि वो किस प्रकार की भूमिका निभा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
ठीक है ना।
यानी राजेंद्र नगर में इस बार कमल खिल रहा है पच्चीस में।
Hundred one percent Bharatiya Janata party की यहाँ पे विजय होगी और कमल खिलेगा।
हम्म। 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 कमल खिलेगा। आम आदमी पार्टी दस साल से दिल्ली में सरकार चला रही है। इस वक्त हम राजेंद्र नगर में मौजूद है। करोल बाग राजेंद्र नगर जाना जाता है, छात्रों का हब है। इस आए बीते दिनों जो बहुत सारी घटनाएं हुई है यहाँ पे, कुछ छात्रों की करंट लगने से मौत, तो कहीं कुछ जगह छात्र डूब कर मर गए। कौन जिम्मेदार है इन सारी घटनाओं के लिए?
आ, सर हमें बेसिक चीज़ों पे बात करना पड़ेगा।
हम्म।
ये जो ओ आर एन और करोल बाग है स्टूडेंट का हब है।
हम्म।
यहाँ पे यू पी एस एस्पायरेंट रहते हैं।
जी।
पिछले कुछ दिन पहले जो इंसिडेंट हुई थी और बहुत सारा उस पर पॉलिटी पॉलिटी हुआ अलग अलग पार्टी से, ठीक है।
जी। हम्म।
लेकिन अभी भी हम देखना है कि स्टूडेंट का क्या हुआ।
हम्म।
अभी देखिए आप इस पार्क के आसपास है और ये जितने भी रूम्स है मोस्टली अगर ग्राउंड फ्लोर के छोड़ दिया जाए तो मतलब स्टूडेंट ही रहते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
मतलब एक फ्लोर में अगर रूम ऑनर है, बाकी में स्टूडेंट है।
जी।
और मैं बता दूं कि अभी भी यहाँ पे करोल बाग ओ आर में जितनी भी लाइब्रेरी है उसके आसपास का सीवर की व्यवस्था जो है उस ख़राब है।
हम्म। हम्म।
मतलब वहाँ पे पानी वाटर लॉगिंग हो रहा है, उससे डेंगू फैल रहा है।
हम्म।
अभी आप रिपोर्ट, मेरा बहुत सारा दोस्त है, अभी भी बात होता है तो एक वीक में एक या दो कोई डेंगू से कोई ना कोई पक्का प्रॉब्लम में जूझ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो पहला डेंगू हेल्थ इशू हो गया, मतलब हेल्थ इशू समझ सकते हैं कि सरकार इस पर कितना बात करती है कि हेल्थ है, लेकिन जो हम लोग एक्चुअल ग्राउंड पे हैं तो ग्राउंड की बात करना पड़ेगा।
हेल्थ ठीक है। हम्म। हम्म।
ग्राउंड में बहुत सारा स्टूडेंट को टाइफाइड,
तो उसके लिए मोहल्ला क्लिनिक खोल दिया है ना kejriwal जी, बीमार होइए फिर उनके मोहल्ला क्लिनिक जाइए।
देखिए मतलब कुछ चीज़ आपको
हम्म।
अगर सर मोहल्ला क्लिनिक की अगर काम कर रही होती तो आज दिल्ली की ये हालत नहीं होती ना,
कुछ कुछ चीज़ ना कुछ चीज़
हम्म।
दिल्ली की दुर्दशा ये नहीं होती।
हम्म।
अगर मोहल्ला क्लिनिक ही काम कर रही होती, आप जाके देखिए ना, सर्वे करिए मोहल्ला क्लिनिक का, आपको पता लग जाएगा कि मोहल्ला क्लिनिक में चल रहा क्या है।
हम्म। हम्म।
इंसान के जो सुई लगनी चाहिए वो इंसान के लग नहीं रही, जानवरों की सुई लगा के इंसानों को मारा जा रहा है। तो ये मोहल्ला क्लिनिक है।
हम्म। यानी वहाँ भी दो नंबर का काम चल रहा है, घोटाले हो रहे हैं।
हंड्रेड वन परसेंट चल रहा है।
ज़्यादातर स्टूडेंट प्राइवेट जो यहाँ पे गंगाराम है, हम लोग गंगाराम में चले जाते हैं।
जी।
मोहल्ला क्लिनिक क्या है, एक आपको एक एक तरह से डिजिटल वर्ल्ड में बताया गया है कि बहुत अच्छा स्कूल है, बहुत सारा मोहल्ला क्लिनिक है, लेकिन ग्राउंड पे आपको देखना पड़ेगा कि स्टूडेंट है या फिर लोकल पब्लिक कहाँ जा रही है।
हम्म।
आप जैसे डेंगू हो गया, टाइफाइड हो गया, इस तरह का कॉमन बीमारी स्टूडेंट में हो रहा है आजकल।
ठीक है।
जहाँ तक वाटर की बात किया जाए, यहाँ पे लोकल रेसिडेंट भी से बात हुआ है आपका, तो आप देखिएगा कि जैसे हम लोग यहाँ पे है, मतलब अपार्ट फ्रॉम एनी पॉलिटिक्स कि बीजेपी या फिर आम आदमी पार्टी या कांग्रेस, बता रहे हैं कि जितने भी पानी है, पानी की जो क्वालिटी है बहुत ही घटिया आ रही है, बहुत घटिया सप्लाई है। अगर आपको पता होगा तो पिछले बहुत सारे दिनों से बीजेपी सरकार में थी म्यूनसिपलिटी में, ठीक है, जनता ने एक आशा के साथ चुना था कि हम आम आदमी पार्टी के साथ जाते हैं, और आप देख सकते हैं कितना कितना कचरा है।
हम्म। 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 नहीं, वो कहते थे एमसीडी में हम नहीं है, अगर हम आ जाएंगे तो राज्य और एमसीडी साथ में हम होंगे, दिल्ली को चमचमा देंगे, चकाचक कर देंगे।
हाँ, क्या हुआ, क्या हुआ, मतलब अपार्ट फ्रॉम एनी पार्टी politics.
आप भी एक स्टूडेंट हैं और यहाँ स्टूडेंट को किस प्रकार की समस्या हो रही है आप भी उसे फील करते होंगे, झेलते होंगे, तो आ, मैं वो जानना चाहता हूँ और क्या-क्या समस्या यहाँ हो रही है छात्रों को। आपने बताया डेंगू है, अ, बीमार हो रहे हैं छात्र, टाइफाइड हो रहे हैं, गंदा पानी आ रहा है, इससे बीमार हो रहे हैं, इसके अलावा और बताइए।
देखिए, जो पिछले बार राव आई का इंसिडेंट हुआ था, आप देखिएगा तो जो यहाँ पे सीवर जो व्यवस्था थी, सिर्फ वाजीराम के आसपास, मतलब उस एरिया में वाटर लॉगिंग का प्रॉब्लम सॉल्व किया गया है, बाकी जगह पे ओ आर हो या करोल बाग हो, एज उज्जवल है, मतलब कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ है।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। सेम सीवर की समस्याएं है, बारिश में पानी जमा होता है ऐसे।
अभी भी हाँ, बस सेम सेम, बस उसी जगह पे सही हुआ, बाकी जगह पे गलत हुआ है, मतलब वैसा ही है।
हम्म।
अभी देखिए हम लोग यहाँ पे है, इसके जस्ट पीछे एक कचरा वाला सेंटर है, ठीक है। अभी क्या किया है, कचरा वाला सेंटर को बंद कर दिया गया है, ठीक है, मतलब ये अभी करंट का इशू बता रहे हैं, कचरा वाला सेंटर को बंद किया गया है।
जी।
अगर आप बंद करते हैं तो अल्टरनेटिव दीजिए ना, जहाँ पे हम लोग फेंकेंगे, ठीक है, कोई अल्टरनेटिव नहीं।
हम्म।
वहाँ पे लिख दिया कि सीसीटीवी कैमरे के अंदर है, अगर पा, पाए जाएंगे तो पाँच हज़ार जुर्माना लगेगा।
हम्म।
तो भाई अगर आप कुछ कर रहे हो तो उसका अल्टरनेटिव ना, तो अल्टरनेटिव नहीं दे रही है। कुछ दिन पहले यहाँ पे लोकल विधायक है durgesh pathak जी आए हुए थे, हम लोग कुछ आदमी स्टूडेंट में गए थे कि हम लोग का बेसिक इशू है कि डेंगू हो रहा है, मलेरिया हो रहा है, टाइफाइड हो रहा है।
हम्म।
यहाँ पे जो जैसे देखिए अभी जो इंसिडेंट के बाद यहाँ पे लाइब्रेरी जो हम लोग 2000 में था, अभी लगभग 3500 में हो गया है, समझ रहे हैं, मतलब 80-90% इंक्रीज हो गया प्राइस, तो कहाँ से अफोर्ड पर कर पाएंगे, समझ रहे हैं। मतलब पहले हम लोग लाइब्रेरी में पढ़ते थे, लाइब्रेरी का कॉस्ट 2000 था, अभी 3500 हो गया, तो मतलब प्राइस हाइक हो रहा है।
हम्म।
फूड का भी प्रॉब्लम आ गया, मतलब अब उस इंसिडेंट के बाद ज़्यादातर चीज़ में हमारा प्राइस बढ़ गया है, प्राइस हाइक हो, चाहे लाइब्रेरी का हो, चाहे फूडिंग का हो या लॉजिंग का हो।
प्राइस हाइक हो गया। हम्म। अच्छा, वो जो बेसमेंट में जिस तरीके से पहले कोचिंग चला करता था, अभी भी कई जगह ऐसे ही खतरों का मोल लेके चल रहा है, बेसमेंट में ही पर कोचिंग लाइब्रेरी चल रही है,
नहीं नहीं, बेसमेंट में अब पूरी तरह से बंद हो गई है, ठीक है।
बंद हो गई।
ये चीज़ अच्छा था, अच्छा है गवर्नमेंट का कि प्रोएक्टिव स्टेप लेके बंद करवा दिया है, लेकिन उसका नेगेटिव इम्पैक्ट यही हुआ कि अब प्राइस बढ़ गई है लाइब्रेरी का।
हम्म। हम्म।
प्राइस हाइक हो गई।
प्राइस हाइक हो गई है। तो उसको अगर गवर्नमेंट अगर इस गवर्नमेंट का कोई रिप्रेजेंटेटिव इस तरह के वीडियो देख रहे हैं तो उस पर कोई एक्शन ले।
हम्म, बिल्कुल। तो आपने सुना, ये छात्र है हमारे साथ यहाँ पे राजेंद्र नगर में और छात्रों की समस्याएं बता रहे थे कि कुछ समस्याओं का हल हुआ है उस घटना के बाद, रोज आईएएस में जो घटना घटी, लेकिन बाकी जगहों पे जस का तस हालात बना हुआ है। और इसके अलावा जो है, जो बता रहे किस तरीके से प्राइस हाइक हो रहा है, तो छात्र यहाँ किस तरीके से अधिक पैसे लगाकर यहाँ पढ़ाई करने आ रहे हैं। जो छात्र यहाँ बाहर से, मैक्सिमम छात्र बाहर से आते हैं पढ़ाई करने, बड़े बड़े आईएएस आईपीएस बनने का सपने लेकर आते हैं, तो अगर प्राइस हाइक हो रहा है तो काफ़ी महंगाई की मार झेल रहे होंगे वो।
सही बात बोले आपने। और ज़्यादातर कहाँ से, यूपी बिहार से आते हैं, एक लोअर मिडिल क्लास का पर्सन आता है एक बड़े बड़े सपने लेकर के, लेकिन जब यहाँ पे आता है तो उसको बहुत सारा समस्या के साथ साथ एक आर्थिक समस्या भी आती है और उसके साथ डील करना एक काफ़ी कठिनाई वाला सिचुएशन आ जाता है।
हम्म। हम्म।
अभी हम एक नया इशू पे बात करना चाहेंगे जो है मतलब यहाँ पे जो सिक्योरिटी इशू है, सुरक्षा का इशू है।
हम्म। जी।
मतलब देखिए, लड़का लड़की दोनों पढ़ रहे हैं।
हम्म।
अब क्या होता है, लाइब्रेरी ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन होता है।
जी।
अगर आप दस बजे के बाद लड़का हो या लड़की, क्या होगा, अगर आप मोबाइल ले जा रहे हैं तो स्नैचिंग का पूरा प्रॉब्लम है कि स्नैचिंग होगा। आप मोबाइल मतलब प्रोएक्टिव में हम लोग क्या करते हैं, बैग में रख के लाते हैं, लेकिन इस तरह का प्रॉब्लम है कि सरकार को देखना चाहिए कि जहाँ पे स्टूडेंट है या फिर जहाँ पे बिजनेसमैन भी हो सकता है, तो आप रात में सुरक्षा कितना दे रहे हो, ये चीज़ बहुत लैग कर रहा है। सरकार को पूरा के पूरा ध्यान देना चाहिए मैं सिक्योरिटी इशू पे।
हम्म। चलिए, बहुत बहुत हाँ।
और अभी अभी कुछ दिन की बात है कि एक लड़का है दीपक कुमार मीना, जो यूपीएससी का मेंस लिख रहा था मुखर्जी नगर में, उसका डेथ हो गया। आप लोग देखे होंगे किस तरह से।
हाँ हाँ।
तो लॉ एंड ऑर्डर इशू आ रहा है, स्पेशली स्टूडेंट के, मतलब हम लोग में फियर क्रिएट होगी ना कि अगर उस तरह का इंसिडेंट हो तो हम लोग के साथ भी हो सकता है। तो सरकार को लॉ एंड ऑर्डर पे काम करना चाहिए।
लॉ एंड ऑर्डर पे काम करना चाहिए।
और हाँ, अगर यहाँ पे हो सकता है कि गवर्नमेंट ये बोले कि लॉ एंड ऑर्डर हमारा इस, इस, मतलब स्टेट का सब्जेक्ट नहीं है, सेंटर का है, तो मैं बोलूँगा कि चाहे आप, आपका सेंटर का हो या स्टेट्स का सब्जेक्ट हो, अगर सेंटर है तो सेंटर और स्टेट है तो स्टेट, मतलब यूटी, दोनों मिलकर काम करे और हम लोग को सुरक्षा प्रदान करे।
चलिए, आप लाइब्रेरी की बातें कर रहे थे, स्टूडेंट की बात कर रहे थे। मैं चाहूँगा कि किसी लाइब्रेरी में आओ और मैं देखूँ वहाँ पे किस तरीके से अब पढ़ाई चल रही है, और जहाँ जहाँ बेसमेंट में अब बंद हो गया है, ऐसी जगह मैं खुद आना चाहता हूँ आपके साथ।
हाँ। हाँ हाँ, श्योर श्योर, हाँ हाँ।
श्योर। चलिए, तो हमारे साथ छात्र थे और छात्रों की राय हमने जानी है यहाँ पे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।